Hello students and welcome to this new lecture where we will see the continuation part of our chapter number 9 which is Madam Rides the Bus. भाई हमने last time Madam Rides the Bus uh, ये फ़र्स्ट चैप्टर देखा था राइट तो अगर हम बात करें मैडम राइड द बस की तो मैं एक इंट्रोडक्शन आपको पहले ही दे देता हूँ कि मैडम राइड द बस में था क्या। एक लड़की थी जिसका नाम था वल्ली। टेक्निकली हम बोल सकते हैं कि वो ऑथर ही थी क्योंकि ऑथर का नाम भी वल्ली कन्नन भी थी। ऑथर का नाम जो है वो वल्ली कन्नन ही था। ठीक है? <clears throat> आपको मैं बता देता हूँ, ये रहा वल्ली कनन, ठीक है? ऑथर का नाम जो है वो वल्ली कनन था तो पॉसिबली ऑथर ने अपने ही बारे में ये चीज़ लिखी है तो हो सकता है। तो वल्ली नाम की एक छोटी सी लड़की थी, ठीक है, आठ साल की, और उसके पास कोई गेम वेम नहीं थी और वो गेम नहीं खेलती थी, वो खाली दरवाजे पे खड़ी रह के देखती थी कौन आता है, कौन जाता है, है कौन सी बस है, क्या है, रास्ते पे क्या चल रहा है, और उसमें उसको सबसे मज़ा एक चीज़ में आता था और वो था बस को देखना। कि भाई कैसे वो बस जो है वो जाती हैं, वापस आती हैं, ठीक है? और कैसे वो लोग नए नए चेहरे लोग उतरते हैं बस से हर वक्त, ठीक है? तो ये चीज़ जो है वो उनको मतलब वल्ली को बहुत ही हम बोल सकते हैं कि वो इंटरेस्टिंग लगती थी, ठीक है? एक अनएंडिंग जॉय का सोर्स थी। ओके <clears throat> तो वल्ली के अंदर, दिमाग के अंदर एक ख्याल आया कि भाई चलिए हम जाते हैं, ये बस के अंदर ट्रैवल करते हैं, ठीक है? तो अब उसको कुछ पता नहीं है कैसे ट्रैवल करना है, क्या करना है, तो यहाँ वहाँ इधर उधर की बातें पकड़ के यहाँ वहाँ लोगों को जो है वो बातें करते हुए सुन के और कुछ छोटे मोटे क्वेश्चंस करके वल्ली जो है उसको पता चला कि भाई टाउन जो है वो छह माइल है, फेयर भाड़ा जो है वो थर्टी पैसे है वन वे का, ठीक है? वल्ली के लिए इतना पैसा तो उसने देखा ही नहीं था पूरी ज़िंदगी में। टाउन जाने में 45 मिनट्स लगते हैं और टाउन पहुँचने पे अगर आप फिर से 30 पैसा देते हैं तो आपको वापस ला दिया जाएगा, ठीक है? आप वापस आ जाएँगे। और वन ओ क्लॉक तक अगर वो वन ओ क्लॉक की बस ले लें, ठीक है, और तो 145 तक वहाँ पे पहुँच जाएगी और 245 तक वापस आ जाएगी। तो ये सब उसने रिकैलकुलेट किया रिकैलकुलेट किया। चलिए भाई, अब हम बात करते हैं पार्ट टू। एक दिन, एक दोपहर को, बढ़िया सा समर का महीना है, स्प्रिंग का महीना है, दोपहर को जैसे ही बस <clears throat> जो है वो विलेज छोड़ रही थी और हाईवे की तरफ़ मुड़ रही थी, एक छोटी सी आवाज़ आई, ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी, stop the bus, stop the bus, बस को रोकिए, बस को रोकिए। एक छोटा सा हाथ कमांडिंगली खड़ा हुआ, कमांडिंगली मतलब रोकिए बस, रोकिए बस, रोकिए, ऐसा करके रोकिए बस, ऐसा करके उसने बस धीरे धीरे एकदम स्लोली स्लोली होने, the bus slow down to a crawl. Crawl का मतलब क्या होता है? जैसे ऐसे चार पैरों पे चल रही हो धीरे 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 करके, जैसे टॉर्टोइज चलती है, तो एकदम बस धीरे हो गई। और उसके कंडक्टर दरवाजे से बाहर सिल निकालते हुए बोले, जल्दी करो, जिसको बोलो जिसको आना है वो जल्दी आ जाए। मुझे आना है, वल्ली ने बोला, मैं चढ़ने वाले हूं बस के ऊपर। अब बस जो है वो रुक चुकी थी तब तक, ठीक है। और कंडक्टर बोला, अच्छा क्या बात कर रही हो, you don't say सो। अच्छा क्या बात कर रहे हो? हाँ मुझे सिंपली टाउन जाना है, वल्ली ने बोला। अभी भी बस के बाहर खड़ी है वल्ली, और ये रहे पैसे। उसने कुछ कॉइन्स बताए कंडक्टर को। ठीक है ठीक है, पहले चढ़ तो जाओ, कंडक्टर ने बोला, और उसने हाथ बढ़ाया उसको हेल्प करने के लिए। नेवर माइंड, उसने बोला, मैं खुद चढ़ सकती हूँ, आपको मदद करने की जरूरत नहीं है। I can get on by myself, you don't have to help me. Conductor भी मजाकिया था, है मजा आता था उसको जोक मारने में, मजाक करने में। ओ please please don't be angry with me, गुस्सा मत होइए मैडम, गुस्सा मत होइए मैडम, ठीक है my fine madam, गुस्सा मत होइए। यहाँ यहाँ ये, ये रही आपके आगे ही सीट है आपकी, ठीक है, हट जाइए सब लोग, हट जाइए, मैडम के लिए जगह कीजिए, हट जाइए। कंडक्टर ने भी मजाक किया। ये समय स्लैक टाइम था। स्लैक टाइम मतलब बहुत कुछ आ, काम नहीं था, ठीक है। तो छह या सात पैसेंजर थे बस के अंदर, सब लोग वल्ली के सामने देख रहे थे और कंडक्टर के साथ हंस रहे थे। वल्ली को शर्म आ गई। सबकी आंखों से दूर वो एक एम्प्टी सीट के ऊपर बैठ गई चुपचाप। आप देख सकते हैं ये कुछ ड्राइंग किया हुआ है जिसके अंदर कंडक्टर जो है आपको दिखा रहे हैं, थोड़े कुछ लोग बैठे हुए हैं और वल्ली है यहाँ पे, ठीक है। क्या हम चले madam? May we start now madam, conductor ने बोला हंसते हंसते। और फिर उसने दो बार विसल बजाई अपनी और बस जो है वो घर करके शुरू हो गई। चलिए शुरू हो गई मतलब। भाई एक नई बस थी, ठीक है, और बाहर में एकदम जोरदार व्हाइट पेंट किया था, ग्रीन स्ट्राइप थी बस के ऊपर साइड में, ठीक है। आप इमेजिन कर दीजिए एक व्हाइट पेंट है और ग्रीन स्ट्राइप्स हैं। अंदर अंदर के जो पकड़ वाले बार्स होते हैं ना, जो ओवरहेड बार्स, जैसे स्टील के बार होते हैं बड़े से पकड़ने वाले बस के अंदर, तो वो जो बार है वो सिल्वर जैसे चमक रहे हैं। वल्ली के एग्जैक्ट सामने विंडशील्ड के ऊपर एक बढ़िया सा घड़ियाल थी। विंडशील्ड मतलब वो जो कांच होता है बस के अंदर, उसके एग्जैक्ट ऊपर घड़ी थी।
सीट बहुत ही सॉफ्ट और लग्जूरियस थी। वल्ली जो है उसने सब अपनी आँखों से ये सब चीज ध्यान से देखी। उसने डिवोर, डिवोर का मतलब एकदम ऐसे जैसे खाना आप खाते हैं स्वादिष्ट है, आप मजे से जो खाते हैं उसको डिवोर करना होता है। तो ये जो है वो सारी चीजें मजे से देख रही हैं अपनी आँखों से। लेकिन जब उसने बाहर देखने का प्रयास किया तो उसने ढूंढा कि भाई एक कैनवास ब्लाइंड लगा हुआ है उसके विंडो के लोअर पार्ट पे। कैनवास ब्लाइंड का मतलब एक काला कांच जो होता है, नीचे का आधा पार्ट काला था, ठीक है, तो नीचे lower part of her window जो था उसमें कैनवास ब्लाइंड था, ठीक है, कैनवास का पट्टा था जिसकी वजह से उसको बाहर नहीं दिख रहा था। तो वो सीट के ऊपर खड़ी हो गई और फिर उसने ब्लाइंड के ऊपर से बाहर देखा। बस जो है वो एक कैनाल के किनारे जा रही थी, ठीक है, रोड बहुत ही पतला था, एक साइड पे कैनाल थी और दूसरे साइड पे पाम ट्रीज थे, घास थी, ठीक है, बड़े-बड़े माउंटेन्स थे, ब्लू ब्लू स्काई था। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑथर की खुद की जो एक्साइटमेंट है वो आप देख सकते हैं, एंड ब्लू ब्लू स्काई है, तो कैसे बढ़िया तरीके से हमको बता रहे हैं। तो एक साइड कैनल था बस के, एक side palm trees, grassland, distant mountains थे, डिस्टेंट मतलब दूर पे माउंटेन्स थे और ब्लू ब्लू स्काई था। दूसरे साइड पे डीप डिच था, डिच मतलब एक खाई जैसा था, और फिर एकड़ एकड़ में फैले हुए green fields, green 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 as far as the eye could see. तो आपको दिखे तब तक ग्रीन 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 चीज दिखती थी। ओह, it was all so wonderful, कितना बढ़िया था। Suddenly she was startled by a voice. Listen child, said the voice, you shouldn't stand like that, sit down. तो किसी की आवाज आई कि भाई सुनिए बच्चा, आपको ऐसे खड़ा नहीं रहना चाहिए, बैठ जाइए। वो बैठी और उससे उसके बाद देखा कि भाई ऐसा बोला किसने। वो एक एल्डरली मैन था, उम्र वाला आदमी था, जिसको ऑनेस्टली उसके लिए कंसर्न था। कंसर्न मतलब उसको ऑनेस्टली चिंता थी कि शायद गिर जाएगा, शायद गिर जाएगी वल्ली। लेकिन फिर भी उसने अटेंशन दिया क्यों, तो उसको परेशानी हो गई। वल्ली ने बोला, there is nobody here who is a child, यहाँ पे कोई एक छोटा सा बच्चा नहीं है, ठीक है, मैंने अपने थर्टी पैसे भरे हैं like everyone else. The conductor chimed in, oh sir, but this is a very grown up madam. Oh sir sir sir, ये तो बहुत बड़ी मैडम है, क्या आपको ये लगता है कि खाली इतनी छोटी लड़की अपना खुद का फेयर, खुद का भाड़ा देके सिटी ऑल अलोन ट्रैवल कर जाए, अकेली चली जाए?
वल्ली ने कंडक्टर के सामने गुस्से से देखा और बोला, मैं कोई मैडम नहीं हो रही, याद रखना, ठीक है? और आपने अभी तक मुझे टिकट नहीं दी है, टिकट दीजिए मुझे। कंडक्टर ने बोला हाँ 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 मुझे याद आया, ओके आई रिमेम्बर, मैं याद रखूँगा, ठीक है मैं याद रखूँगा। कंडक्टर ने बोला कि ठीक है मैं याद रखूँगा, आप मैडम नहीं है, ठीक है ओके। सब लोग हंसे, वल्ली भी हंसने लगी, ठीक है। Conductor punched a ticket and handed it to her. Conductor ने टिकट पंच करी और उसको दी। बस आराम से बैठिए और कंफर्टेबल हो जाइए, आपको क्यों खड़ा रहना है जब आपने सीट के लिए पैसे दिए हैं। वल्ली ने बोला क्योंकि मैं खड़ा रहना चाहती हूँ इसलिए। वापिस से खड़ी हो गई वो। अरे लेकिन आप सीट पे खड़ी रहेंगी तो आप गिर जाएँगी और आपको लग जाएगा। जब बस एक शार्प टर्न ले रही है या बम्प आएगा तो आपको लग जाएगा, इसीलिए हम आपको बैठने के लिए बोल रहे हैं। बच्चा बच्चा अच्छा मत बोलिए मुझे, मैं आपको बता दे रही हूँ। हाँ मुझे, मैं, मैं आठ साल की हूँ, ठीक है। हाँ हाँ of course of course of course, कितना बेवकूफ हूँ मैं, आठ साल, ओ my God, आप तो बच्चा नहीं है। कंडक्टर मजाक उड़ा रहा है। बस रुकी, कुछ नए पैसेंजर्स चढ़े, कंडक्टर थोड़े कुछ समय के लिए बिजी हो गया। उसकी सीट ना चली जाए उसकी वजह से वल्ली चुपचाप उसकी सीट पे बैठ गई कि अगर कोई और आके बैठ जाएगा तो। तो वहाँ पे एक बूढ़ी औरत आई, ठीक है, और उसके बाजू में आके बैठी। क्या आप अकेली हैं डियर? उसने वल्ली को पूछा और बस वापस शुरू हो गई। वल्ली ने देखा कि वो वुमन जो थी वो बिल्कुल भी, उसको बिल्कुल भी डिसलाइक करती थी, एकदम बकवास थी, ठीक है। Woman was absolutely repulsive, repulsive का मतलब कॉजिंग स्ट्रॉन्ग डिसलाइक, ठीक है। उसके कानों में, ईयर लोब्स में इतने बड़े बड़े होल हैं, इतने बड़े बड़े होल, और मतलब कितने भंगार इयरिंग्स पहने हुए थे उसने, बकवास इयरिंग्स पहने हुए थे। और उस, उसको वल्ली को स्मेल आ रही थी। वो वुमन जो थी वो च्यूइंग कर रही थी, वो चबा रही थी, और क्या चबा रही थी? बीटल नट, सुपारी चबा रही थी। और उसके मुँह से और उसके लिप्स से, ठीक है, वो पूरी जगह पे सुपारी का जो कलर होता है रेड कलर, वो चिपक गया था, कुछ पान वान जैसा खा रही थी और एकदम रेड कलर हो गया था। तो कभी ना कभी मतलब वो अब ऐसे इंसान के साथ कैसे सोशिएबल होया जाए, हैं, कैसे सोशिएबल हो जाए? सोशिएबल का मतलब कैसे बातचीत भी करे। उसने बोला कि भाई हाँ, I am travelling alone, I am travelling alone, और मेरे पास टिकट भी है। Yes yes, she is on her way to town. Conductor ने बोला what a thirty पैसे टिकट। हाँ हाँ, वो टाउन जा रही है, ठीक है, थर्टी पैसे की टिकट ली है उन्होंने।
Oh, why don't you mind your own business, said Valli. But she laughed all the same and the conductor laughed too. तो आप अपना काम करिए, वल्ली ने बोला, हैं आप अपना काम क्यों नहीं करते? तो वो भी हंसने लगी और कंडक्टर भी हंसने लगा। ठीक है, अब वो ओल्ड वुमन जो है वो, वो सिली नॉनसेंस बात कर रही है, हैं क्या ठीक है आपके जैसे यंग लड़की को ट्रैवल अकेले करना क्या ठीक है? हैं आपको पता है एग्जैक्टली आप टाउन में कहाँ पे जा रहे हैं, आपको पक्का मालूम है ना कौन सी स्ट्रीट है, कौन, कौन सा रास्ता है, कौन सा घर का नंबर है, आपको पक्का मालूम है ना कहाँ पे जा रहे हैं आप? तो अब है ना वल्ली को तो पागल हो गई, आप मुझे परेशान मत कीजिए, ठीक है, आप मेरे, मेरी चिंता मत कीजिए, मैं अपनी ध्यान रख सकती हूँ। वल्ली ने क्या बोला, भाई आप मेरी चिंता मत कीजिए, वल्ली का ध्यान, मैं खुद का ध्यान रख सकती हूँ, वल्ली ने बोला, और वो विंडो की तरफ देखने लगी, ठीक है, बाहर देखने लगी। चलिए, why does the conductor call Valli madam? Conductor Valli को मैडम क्यों बोलता है भाई? Okay, Valli is trying to behave more mature than her age. भाई वल्ली जो है वो अपने बिहेवियर को मैच्योर बताना चाहती हैं कि वो ज्यादा मैच्योर हैं, उसके एज के मुताबिक वो ज्यादा मैच्योर है, वो ओवर कॉन्फिडेंट लगना चाहती है और स्मार्ट लगना चाहती है। कंडक्टर भी चौंक गया है उसके बिहेवियर पे, ठीक है, और इसीलिए उसको परेशान करने के लिए, उसको मजाक करने के लिए उसने मैडम बोला। And to tease her calls her madam, ठीक है। तो ये है हमारा ओरल कॉम्प्रिहेंशन चेक का number 1। Why does Valli stand up on the seat? Why do, what does she see now? Valli क्यों खड़ी हो जाती है सीट के ऊपर, है उनको क्या देखना है, उसको क्या देखना है वल्ली को? चलिए, Valli stood up on her seat because her view was cut off by a canvas blind that covered the lower part of her window. तो वल्ली इसलिए सीट पे खड़ी हो गई कि उसका जो व्यू है वो कैनवास ब्लाइंड रोक रहा था, बाहर नहीं देख पा रही थी। विंडो के लोअर पार्ट में वो कैनवास ब्लाइंड लगा हुआ था। She stood up to look over the blind, blind के ऊपर देखने के लिए वो खड़ी हो गई सीट के ऊपर। उसने देखा रोड जो है वो बहुत पतला है, ठीक है, एक साइड कैनाल है और दूसरी साइड डीप खाई है, ठीक है, और एकड़ एकड़ के ग्रीन फील्ड्स हैं, एक साइड कैनाल है, palm trees, grass land, distant mountain, blue sky, दूसरी साइड डीप डिच है, डीप खाई है, और एकड़ और एकड़ में फैले हुए ग्रीन ग्रीन फील्ड्स हैं।
चलिए भाई number three, why does Valli tell the elderly man when he calls her a child? तो वल्ली एल्डरली मैन को क्या बोलती है, जो उसको बच्चा बोलता है, है ना, उसको बैठने के लिए बोला था ना बच्चा करके। तो when the elderly man called her a child, Valli told him that there was nobody on the bus who was a child. तो एल्डरली मैन जब उसको बच्ची बोलता है, ठीक है, तो वल्ली ने बोला कि भाई ये बस में ऐसा कोई नहीं है जो छोटा बच्चा है, ठीक है। उसने अपने अप-, अपना जो भाड़ा है वो भरा है थर्टी पैसे, जैसे सबने भरा है वैसे उसने भी भरा है, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question number four, why didn't Valli want to make friends with the elderly woman? Elderly woman के साथ फ्रेंडशिप क्यों नहीं करना चाहती है भाई वो? The elderly woman was having big ear lobes with bigger holes. उसके ईयर लोब्स बड़े थे, ये जो, ये जो पार्ट होता है ना, इसको ईयर लोब बोलते हैं, ये पार्ट को। तो वो बोल रहा है कि भाई उसके ईयर लोब्स जो थे वो बड़े थे और उससे बड़े-बड़े होल्स थे, ठीक है, मतलब ईयर लोब जितने बड़े होल्स थे उसके। वो बीटल नट खा रही थी, बीटल जूस उसके मुँह से बाहर निकल रहा था। एकदम ऐसा दिख रहा है कि भाई वो अनरिफाइंड लेडी है, एकदम गंदी लेडी है, ठीक है, बूढ़ी गंदी लेडी है। तो इसी व-, इसी वजह से वल्ली जो है उसका फ्रेंडशिप नहीं करना चाहती है, ठीक है। चलिए भाई बात करते हैं आगे। थर्ड जो पैराग्राफ है वो हमारा बढ़िया बड़ा है, फिर भी <coughs> जितना टाइम है वो हम कर लेते हैं। चलिए देखो भाई, उसकी सबसे पहली जर्नी कितना प्लान किया था उसने, ठीक है, कितना इलेबोरेट, कितना केयरफुल, कितना पेन्सटेकिंग प्लान किया था उसने। केयरफुल मतलब बहुत ही ध्यान से, पेन्सटेकिंग मतलब दर्द लेके, दुख लेके, है, तकलीफ लेके उसने जो प्लानिंग किया था पूरा, उसके बारे में बात कर रहे हैं। इलेबोरेट प्लान्स की बात कर रहे हैं। इलेबोरेट मतलब एकदम डिटेल उसने प्लान वान बनाया था, क्या करेंगे कैसे करेंगे, है। उसने बहुत ही केयरफुली पैसे स्पेंड करते करते जितने भी पैसे छोटे छोटे कॉइन्स उसके पास आते वो सब वो कलेक्ट करती, बचाती, ठीक है। पेपरमिंट्स, टॉयज, बलून और ऐसी वैसी चीजें बिल्कुल भी नहीं खरीदती, भले उसको ऐसी चीजों लेने को इच्छा हो, ठीक है, फिर भी वो नहीं खरीदती। और फाइनली उसने सिक्सटी पैसा बचा के दिखाया। कितना डिफिकल्ट था, है। एक दिन तो ऐसी हालत खराब हो गई थी ये पैसा बचाते बचाते। विलेज फेयर में वो लोग गए थे, विलेज फेयर मतलब वो मेले में गए थे, ठीक है। और स्ट्रॉन्ग डिजायर था उसका कि भाई मैरी गो राउंड में बैठे, चकडोड़ होता है ना जो, उसके अंदर बैठे। उसके पास पैसे थे फिर भी वो बैठी नहीं, भाई पैसा बचाया उसने।
तो इनफ मनी सेव हो गई है। अब दूसरा प्रॉब्लम ये था कि भाई कैसे घर से स्लिप हो जाए, कैसे घर से बाहर निकले, हैं, उसकी मम्मी को पता ना चले, वैसे ऐसे वो निकलना चाहती थी, ठीक है। लेकिन वो उसे मैनेज कर दिया, ठीक है। एवरी डे उसकी मम्मी जो है वो एक से लेकर चार तक सोती, नैप लेती, ठीक है। दोपहर को सोते हैं ना, तो वो नैप लेती एक से चार तक। वल्ली हमेशा यही घंटे, तीन चार घंटे जो उसको मिलते, ठीक है, वो यही घंटों पे अपने दरवाजे के पास खड़ी रहती, सारी चीजों को देखती, विलेज में जाती, स्ट्रीट पे घूमती, ठीक है। और वहीं सेम आवर्स उसके सबसे पहले एक्सकर्जन में काम आएँगे। एक्सकर्जन मतलब ट्रिप, ठीक है। तो सबसे पहले उसको ये एक्सकर्जन में काम आएँगे, वही एक से चार का समय। भाई अब बस जो है, ठीक है, आ, एक बैर लैंडस्केप से पास हो रही है। बैर लैंडस्केप मतलब एक बंजर जमीन है, ठीक है, वहाँ से पास हो रही है। एक छोटे से वे साइड शॉप के पास से हुई, वहाँ से पास हुई। समटाइम्स बस जो है वो एक समय पे ऐसा हो जाता है कि वो एक व्हीकल खा जाती है, ऐसा लगता है। जैसे आप बस के अंदर बैठे हैं और सामने देख रही है कि व्हीकल आ रहा है, तो आपको लगेगा कि आ रहा है आ रहा है, बस के अंदर ही घुस जाएगा, है, ऐसा लगता है कई बार। तो वल्ली को भी ऐसा लगता था। या कोई पेडेस्ट्रियन को निकल गई है जो चल रहा है, ठीक है, तो मान लो कि वो चल रहा है, हमने बस आगे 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 करी, तो ऐसा लगा कि वो अंदर ही घुस गया बस के अंदर, है, लेकिन वो एक्चुअली नहीं देख, बस का जो ऊपर का पार्ट हमें तो दिखता है उतना ही दिखता है, नीचे का पार्ट थोड़ी दिखता है। तो नीचे का पार्ट में ये सब पास हो जाता है। लेकिन समहाउ ये पेडेस्ट्रियन, ये व्हीकल पीछे मैनेज कर लेते हैं जाने का, कैसे पता नहीं, एकदम सेफली पीछे चले जाते हैं। तो वल्ली को ऐसा लगता है कि वो जो व्हीकल आ रहा है वो बस के अंदर घुस जाएगा, बस के अंदर घुस जाता है ऐसा लगता है। वो आगे से देखती है ना तो अंदर घुस गया, अरे लेकिन पीछे से साइड में से वो तो निकल जाता है, ठीक है। ट्रीज जो है वो उसकी तरफ भागते हैं। Trees came running towards them but then stopped as the bus reached them and simply stood there helpless for a moment by the side of the road before rushing away in the other direction. तो भाई यहाँ पे हमको क्या बताया जा रहा है, यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि झाड़ जो होते हैं वो थोड़ी चलते हैं, वो थोड़ी दौड़ते हैं, वो नहीं दौड़ते हैं, बस भागती है। लेकिन यहाँ पे क्या बताया गया है कि भाई बस जो है उसमें से दिख रहा है कि झाड़ जो है वो भाग रहे हैं, हमारी तरफ आ रहे हैं, केम रनिंग टुवर्ड्स देम, बस की तरफ आ रहे हैं, फिर एक मोमेंट रुक जा रहे हैं, जब एग्जैक्ट सामने आ जाएँगे बस के, मतलब एग्जैक्ट साइड में आ जाएँगे वो झाड़, तो वो रुक जाएँगे और उसके बाद ऐसा लगेगा कि वापस भाग जाते हैं दूसरे डायरेक्शन में पीछे।
सडनली वल्ली जो है वो तालियाँ बजाने लगी खुश खुश होके, ठीक है। एक यंग काउ, उसकी पूंछ जो है वो हवा में है, है बहुत ही फास्ट भाग रही है मिडल ऑफ द रोड पे, बस के आगे ही भाग रही है वो। बस जो है वो बहुत ही धीरी हो गई, एकदम क्रॉल पे आ गई। क्रॉल मतलब एकदम ऐसे बहुत स्लोली चल रही है, ठीक है। ड्राइवर ने वो जो हॉर्न है वो कंटिन्यूसली ड्राइवर टें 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 करता रह रहा है, करता रह रहा है, लेकिन जितना ज्यादा वो हॉर्न बजा रहा है उतना ही एनिमल घबरा रहा है, उतनी ही वो जो काव है वो घबरा रही है और उतने ही फास्ट वो दौड़ रही है। और फास्ट तो दौड़ रही है, लेकिन कब कहाँ वो दौड़ रही है बस के आगे। कैमरा क्यों स्टिक हो रहा है, लेट अस सी। ओके, तो भाई मैंने जो बात करी वो बात है एक का यंग काउ की। यंग काउ जो है वो बस के आगे भाग रही है और ऑलवेज बस के आगे ही भाग रही है, जितना हॉर्न बजा रहे हैं उतने बस के आगे ही भाग रही है वो बस, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे वो यंग काउ जो है वो बस के आगे ही भाग रही है, ठीक है। Somehow this was very funny to Valli. भाई ये जो था वो फनी था वल्ली के लिए, मतलब उनको उसको मजा आ गया। वो हंसती रही हंसती रही जब तक उसके आँखों में आँसू ना आ गए। ए लेडी कितना हंसोगे आप, कुछ कल के लिए भी बचा दो, कंडक्टर ने बोला। फाइनली काउ जो है वो रोड से अलग हुई, ठीक है, और बस एक रेल रोड क्रॉसिंग पे आई। वहाँ पे दूर से एक ट्रेन आती हुई दिखाई दे रही थी जो बड़ी होती जा रही, बड़ी होती जा रही है, बड़ी होती जा रही है कंटिन्यूसली, ठीक है, और जितनी जितनी नजीक आ रही है उतनी बड़ी होती जा रही है। और फिर वो क्रॉसिंग एक गेट से पास हुई, खड़र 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 करके है, पूरी बस शेक हो रही है, इतना आवाज आ रहा था। और फिर बस जो है वो ट्रेन स्टेशन के पास से पास हुई, ठीक है, और उसके बाद एक शॉपिंग स्ट्रीट और फिर एक पूरा बिजी पब्लिक रोड, वहाँ से वो पास हुई। ये सारी जगहों से बस पास हुई। सॉरी स्टूडेंट्स, ये मेरा कैमरा थोड़ा जो है वो स्टिक हो रहा है, वो उसका आप कुछ नहीं कर सकते हम, या तो उसको बंद कर देते हैं हम, ठीक है, या तो रखते हैं हम, बाकी उसका कोई ऑप्शन नहीं है। मैं ट्राई करता हूँ इसको रिपेयर, रिपीट चालू करने का, बट नॉट पॉसिबल।
चलिए भाई, ये पॉसिबल तो नहीं हो रहा है, इसका कुछ सॉल्यूशन लाना पड़ेगा, लेकिन हमारा कुछ एक दो मिनट बाकी है, वही देख लेते हैं हम। तो एक शॉपिंग स्ट्रीट से पास हुई, एक बिजी पब्लिक रोड से पास हुई और बढ़िया बढ़िया शॉप्स दिखने लगे, वहाँ पे कपड़े लटक रहे हैं, चीजें बेचने वाली चीजें जो हैं वो वहाँ पे लटक रही हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग हैं वहाँ पे। वली जो है वो हर एक चीज पे डम स्टक हो गई थी। डम स्टक होना मतलब भाई बहुत सारे लोग वहाँ पे इकट्ठा हो गए थे, ठीक है। वल्ली जो है वो एकदम ध्यान से ये सारी चीजें देख रही थी। अब बस रुकी और वल्ली उतरी नहीं, ठीक है। और कंडक्टर ने बोला, ओ लेडी जाना नहीं है आपको, हैं? थर्टी पैसा इतना ही ले जा सकता है? वल्ली ने बोला नहीं, मैं सेम बस के अंदर वापस आने वाली हूँ, और वापस से थर्टी पैसा कंडक्टर को और निकाल के दिया अपने पॉकेट में से। क्या प्रॉब्लम है कुछ? नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे खाली बस राइड लेना था, बस वही है। क्या आपको यहाँ पे नहीं देखना? अगर आप टाउन में आ गए हैं तो आपको यहाँ पे नहीं देखना है? अरे मैं अकेली थोड़ी जाऊँगी, मुझे तो डर लगेगा। अब लड़की जो है वो ऐसे बोल रही है तो अरे आप तो बिल्कुल भी घबरा नहीं थे बस में बैठते हुए या बस में ट्रैवल करते हुए, आप तो बिल्कुल नहीं घबरा रहे थे। तो उसने बोला उसमें क्या घबराना, तो क्यों नहीं जाके वहाँ पे सामने वो जो दुकान है कुछ पीने के लिए, आप, आप अगर आपको कुछ ड्रिंक करना है, पानी पीना है या कुछ भी कोल्ड ड्रिंक पीना है, तो क्यों नहीं जाते आप, हैं? उसके लिए भी घबराने की जरूरत नहीं है। नहीं नहीं मैं वो नहीं कर सकती। वेल then मैं आपको एक कोल्ड ड्रिंक लेके देता हूँ, ऐसा कंडक्टर ने बोला। नहीं मेरे पास पैसा नहीं है, ठीक है, मुझे मेरा टिकट दे दो, दैट्स ऑल। अरे मेरी ट्रीट है, मैं आपको, मैं आपको लेके देता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है। नहीं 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 मुझे कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। कंडक्टर ने ठीक है, उसने बोला ठीक है अभी। और वो दोनों बस की जो रिटर्न जर्नी थी उसके टाइम समय तक वहाँ पे बस के अंदर रहे और अगेन वापस इतने सारे पैसेंजर्स नहीं थे, ठीक है। चलिए ओरल कॉम्प्रिहेंशन चेक और पार्ट फोर और उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। ओरल कॉम्प्रिहेंशन चेक हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, मैं इसका कुछ जुगाड़ करता हूँ, ठीक है। बाय बाय फॉर नाउ और मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में।